देखो, जैसे कॉलेज से मेसेज आना, या घर से फोन आना, तुम इतना तो मानते हो कि तुमारी इडेंटिटी भी जीरो पराबर ही है, है न? तुम लोग अभी कोई ऐसी बहुत बड़ी चीज नहीं हो कि लोग तुम्हें बड़ा सर्च कर रहे हैं और तुमारे अभियान नि जरूर तुम्हें वाटसएप चलाने, इंस्टा चलाने वो तुम्हारी जरूरत है, खाने की तरह है लेकिन उसका एक टाइम सेट कर लो उसका, क्लास के बीच में तुम फोन देख रहो है तुम्हें नहीं लगता ध्यान डाइवर्ट होता है और ये कम पकड़ी जाते हैं औ इसके टाइम पर, आच्छा बहुत अच्छी बात है, फिर बेटा तुम ही लगोगे, जिनके फोन नहीं आते बही लगेगा, जिनके ज्यादा फोन आएंगे फिर गडबड में होगे बेटा बात, और लड़कियों तुम इस बात को समझ लो, तुमारे पास लिमिटेड इनके तब तक शादी नी होगे, जब तक यहने इन हो लगेंगे, और तुम लोगों को तो, आप यह तुम्हे पता निये, ना, शादी के बात जिन्दिक जो है, नोग जहन्नुम बन जाएगे अगर तुम इंडिपेंड पेंडन नहीं हो, यह बातें सिर्फ कहने भर की नही तो में लगता है दुनिया बहुत खुबसूरत है बहुत हसीन है कुछ भी नहीं है दुनिया भयाव है काली है और उसमें न तुम लोगों को सिर्फ और सिर्फ अपने जो काबीलियत है न ये सस्टेन करवाएगी और लड़कियों को तो वैसे बेटा दूसरा अप्शन है नही एक बार जहां तुम्हारी शादी हो गई तुम्हें जिंदगी भर वहाँ निभाना पड़ेगा अगर तुम पड़ी लिखी हो तो तुम्हें इज़त मिल जाएगी अदरवाइस वहीं बेज़ती भी होगी और वहीं रहना भी पड़ेगा फिर तुम्हें ये बात याद हमें क्या फॉलो ही करते हैं इस्टा पर तो वो किसी काम नहीं आने और यह मुझे कल भी शिकायत कर रहा था कि लड़कियां जो है फोन ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ा सा कॉंशियस रहो जैसे समझदार को इशारा ही काफी होता है अब एक-एक को पकड़ा तो न मुझे नहीं बिगड़ना मुझे गलत रास्ता नहीं पकड़ना तुम इस टाइम पर अगर बिगड़ना चाहोगी तो तुमारे पेरेंट्स तक नहीं रोक पाएंगे हम तो हैं ही क्या हम तो यहां एक गंटे की क्लास लेते हैं चले जाते हैं मुझे नहीं पता तुम में से पेरेंट्स बहुत कम टाइम देंगे जेनरली पेरेंट्स 23-24 के बाद शादी ब्याहा की बातचीत करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है लड़किया लाइबिलिटी है वह हमारे सिर्फ एक जिम्मेदार है भी इसमें कोई दो राय नहीं है जो लड़किया पढ़ेंगी लिखें अपना खुद से ले उन्हें शादी करनी है नहीं करनी किसे करनी उनको आजादी लेकिन ये तरीका कि वहीं अब 20 साल की उम्र है उन्हें साल की अभी स्कूल से निकले वाटसेप चलाए जा रहे हैं इंस्टा पे मेसेज आ रहे हैं तो बिटा इसका फिर लॉंग रन में पूरा दिन तुमारा जाले उतारने में और पोचे मारने में चला जाएगा तो उससे तुमें बचना है काम कोई पुरा नहीं है मैं ये बिल्कुल नहीं कहते है काम पुरा है लेकिन तु मोशsto के लिए नहीं बने के तुम सिर्ठ पूरी जिन्दगी पोचे मारते रहो और मैं लगता नहीं हम उसमें खुछ रहेंगे तो बेटा कर लो फिर मेसेज फिर कॉन रोक सकता है फिर तो कोई रोक ही नहीं सकता तो अपनी लाइफ सेट कर लो ये फालतू के काम कहीं काम नहीं आने बेटा है ना और अब मुझे समझ नहीं आता लड़कियां जो इनको टोकना पड़ रहा है नहीं तो हमारे टाइम पर मुझे याद है लड़कियों को तो कोई कहता ही नहीं था लड़कियों के तरफ देखना ही नहीं पड़ता था लड़कों को तो टोकना पड़ता था पर आजका लड़के थोड़े शरीफ हो गया, एक्चली इनको ना, इनको, नहीं, शरीफ नहीं इसको बोलना चाहिए, इनको बुद्धी आ गई, कि भाईया, ये सब चीजे सेकेंडरी हैं, ये सच बात है, समाज में बहुत बड़ा परिवर्तन आ गया, ये मेच्चुर हो पकड़ने के साथ इनका विजडम बढ़ गया, लेकिन तुम लोग नहीं बढ़ पा रही हो, तुम में से कुछ, कई तो लड़कियां बहुत अच्छी हैं, बहुत बढ़िया काम कर रही हैं, लेकिन कई लड़कियां ऐसी हैं, जिसको रोज ये फोन पकड़ने पड़ते हैं ये फोन एक दो बढ़ पकड़ने के बाद तुमारे पेरेंट्स सा कि हमें ये बात पहुंचानी पड़ेगी कि तुम नहीं पड़ रहे हो, सब के लिए नहीं हैं, जो लड़कियां अच्छी हैं, पड़ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, all the best पड़ते रहना, लेकिन जो पकड़ी जा रहे हैं रोज-रोज, उनको अलर्ट होना है बिटा, ठीक है, और ये दिन बहुत जल्दी भागेंगे, ये अपने पेरेंट्स के घर जो एश्वाराम है न, तुमारे बीच में जो मैरेडन से पूछ लो, ये ऐश्वाराम जादा दिन चलना नहीं है, पेरेंट जालो, पचास रुबे का आते हैं, पचास का होज़ा है, सो का है, तो पिता जी का ही, जितने का भी है, पिता जी का है, चलो बेटा, इसको पूरा कर लो, फटा भागे, टेक्स और फीस को, कहां पहुंचे थे हम लोग, लास्ट थर्ड पॉइंट पढ़ रहे थे न, चीक है जालो, तो आरो, जालो, जालो, जसी यौब का जेने का।ों सहीता जी को, कहां दो हिए थे हैं, जी जी को बेंने का हीकैं से जी पिताता है, साफ़ा है जी क्वे, उी का हीमीन, जी को प्हुंचे घ вперग Fridays, औलो, पुन रहे हैं, आहे हैं, पुवे का है।